देश को बेचने का काम किया है। 400 के सिलेंडर पहले कांग्रेस के राज सिलेंडर लेके घूमती उन नेतों को क्या समझ में आएगा जिनको फ्लाइट से बैठ के दिल्ली आना है और पटना उतरना है, ना कोई जाम।
माथा पे में था। थी। नमस्कार, आप देख रहे हैं City Loud News और आज अभी बात करने जा रहे हैं भारत में किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ है, मोदी सरकार ने क्या-क्या लोगों के लिए अच्छा किया है, जानते हैं भाई साहब से। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
मोदी सरकार ने इस देश को बेचने का काम किया है। 400 के सिलेंडर पहले कांग्रेस के राज में था, अब 1200 का सिलेंडर हो गया है। जब 400 के सिलेंडर होता था कांग्रेस के राज में तो स्मृति ईरानी माथा पे सिलेंडर लेके घूमती थी।
लेकिन लेकिन सर, bjp के नेता बोल रहे हैं कि हम भारत में विकास कर रहे हैं और हमारा जो डेवलपमेंट ग्रोथ है, जो रेशियो काफ़ी अच्छा है।
आज भारत में विकास नहीं, भारत में विनाश हो रहा है। भारत में विनाश इसलिए हो रहा है कि उन नेतों को क्या समझ में आएगा जिनको फ्लाइट से बैठ के दिल्ली आना है और पटना उतरना है, ना कोई जाम मिलता है ना कुछ मिलता है। उनको क्या पता चलेगा आम पब्लिक का दर्द। ये सब लुटेरा बैठे हुए हैं।
तो आप जो बोल रहे हैं कि bjp में लुटेरा बैठा हुआ है, तो आप बता सकते हैं कि क्या-क्या लोगों को बेनिफिट हुआ है bjp सरकार आने के बाद और क्या-क्या उनको कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है?
bjp में 90 परसेंट लोग बेरोजगार हो गए हैं।
जी।
वो कहते हैं पकौड़ा तलिए, चाय बेचिए, नौकरी नहीं है।
हम्म।
2014 की बहाली रेलवे के 2024 तक नहीं हो पाई है। यही तो नाकामयाबी सरकार निकम्मापन का परिचय देती है।
लेकिन इसमें तो मोदी सरकार ये बोलती है कि स्वरोजगार आप खुद से देखिए।
मोदी सरकार तो अब देश बेचने के तैयारी में है। देश आधा बिक गया है, अब आधा बचा हुआ है। वो
क्या-क्या देश में अभी तक बिक चुका है?
बीएसएनएल बिक गया है, रेलवे के बिक गया है, एयरपोर्ट बिक गया है। अब कुछ दिन में हम लोग भी बिकने के लिए तैयार रहिए।
भारत के जितने भी अपोजिशन पार्टी है bjp को छोड़कर, वो सभी गठबंधन और बैठक पे बैठक कर, करते हुए दिख रहे हैं। क्या लगता है दो दो हज़ार चौबीस में प्रधानमंत्री जो है वो पद से हटेंगे?
2024 में प्रधानमंत्री अगर आएंगे तो वो देश को और बर्बाद कर देंगे। इसीलिए सभी युवाओं और वृद्ध आदमी से मेरा अनुरोध है कि 2024 में मोदी के वोट नहीं दे, न तो ये और बर्बाद करके छोड़ देंगे। 2024 में महागठबंधन की भारी मतों से विजय होगी।
तो आपको क्या लगता है कि ये उखाड़ फेंकने का आपके अंदर भी कुछ लग रहा है कि मुद्दा होना चाहिए जो लोगों को बताना चाहिए?
मेरे अंदर पूरा मुद्दा है, इसको उखाड़ के गुजरात पहुंचा देना है।
तो क्या क्या कमियां लग रहा है इस सरकार में?
इस सरकार में कितना कमी गिनाए, बहुत कमी है इस सरकार में। हॉस्पिटल में जाइए तो मंत्री जी को फ़ोन करवाइए, न हॉस्पिटल में बेड के व्यवस्था है, न डॉक्टर के व्यवस्था है। सब जगह जो है घूसखोरी चल गया है, बिना पैसा के कहीं कोई काम नहीं हो रहा है। कहते हैं मोदी जी गरीबी दूर हुआ है और इतना गरीबी आ गया है जिसका कोई हद हिसाब नहीं है। गरीब आदमी मर मर रहा है, जिसका पैसा के अभाव में इलाज नहीं हो रहा है।
लेकिन मोदी सरकार तो सर ये बोल रहा है कि हम एम्स ज़्यादा से ज़्यादा बनवाने की कोशिश कर रहे हैं, सरकारी अस्पताल देने की कोशिश कर रहे हैं जिससे लोगों को अच्छा स्वास्थ्य मिल सके।
ये सब दिखावा है, ये कागज़ पर जो है कर रहे हैं, ये सब दिखावा है, कोई व्यवस्था नहीं है। इनका अगर व्यवस्था रहता तो आज यही हाल होता। देखिए बिहार का मजदूर कितना मर रहा है, लाठी खा रहा है, भगाया जा रहा है, बिहार के आदमी का कोई वैल्यू नहीं है।
लेकिन बिहार में जो लाठी खा रहा है, यहाँ तो गठबंधन की सरकार है, bjp तो है नहीं यहाँ।
अरे bjp के सरकार इससे पहले गठबंधन में थी ना, अभी नहीं है, लेकिन उस समय तो bjp के सरकार गठबंधन में थी।
लेकिन लाठी अभी भी पड़ रही है।
लाठी अभी भी पड़ रही है क्योंकि केंद्र में उसका सरकार है, जो चाहेगा वही करेगा। बिहार सरकार क्या करेगी? केंद्र सरकार।
लेकिन लेकिन हाल फिलहाल में अभी इसी सप्ताह में क्या हुआ है कि bjp के जितने भी कार्यकर्ता थे, नेता थे पटना में, उनको काफ़ी लाठी डंडों से पीटा गया है और ये पूरा चीज़ें ब्लेम लगा रहे हैं nitish kumar और तेजस्वी यादव के ऊपर।
nitish kumar हमेशा से बिहार का विकास किया है और विकास करेगा। rjd और ओम, rjd और jdu मिलकर विकास करेगा, ये तो ब्लेम झूठा है। bjp तो झूठ का पुलिंदा है, ये कुछ भी बोल सकता है।